भारत आएगी डब्ल्यूटीसी की ट्रॉफी, ये दो संयोग दे रहे हैं इस बात की गवाही। Rohit sharma का गुड लक यहाँ भी करेगा काम, pat cummins की टीम हो जाएगी नाकाम। धोनी, विराट और गांगुली जो नहीं कर पाए अब तक, Rohit sharma पलट देंगे किस्मत। डब्ल्यूटीसी के फाइनल में भी होगा यही कमाल, टीम इंडिया बनाएगी क्रिकेट की दुनिया का सबसे बड़ा रिकॉर्ड। कप्तान Rohit sharma की अगुवाई वाली टीम बुधवार को इंग्लैंड के ओवल में डब्ल्यूटीसी का फाइनल खेलने उतरेगी। आंकड़ों की बात की जाए तो टीम इंडिया और ऑस्ट्रेलिया में कड़ी टक्कर होगी। दोनों टीमें किसी से कमजोर नहीं हैं, लेकिन मौसम, पिच और मिजाज की बात की जाए तो हालात टीम इंडिया के थोड़े से विपरीत हैं। टीम इंडिया के चार स्टार प्लेयर केएल राहुल, ऋषभ पंत और श्रेयस अय्यर, साथ ही jaspreet bhumrah भी टीम का हिस्सा नहीं है। इनकी टीम में कमी जरूर खल रही है। हाँ, टीम थोड़ा कमजोर भी दिख रही है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि टीम में बल्लेबाजों या गेंदबाजों की कमी हो। गेंदबाजी में शमी, सिराज, उमेश की तिकड़ी है। बल्लेबाजी में विराट, रोहित, पुजारा जैसे अनुभवी बल्लेबाज हैं। शुभमन गिल और ईशान जैसी युवा प्रतिभाएं हैं। ये सब कुछ इतना है कि दुनिया की किसी भी दिग्गज टीम को टीम इंडिया चैलेंज देने के लिए काफी है। डब्ल्यूटीसी के पिछले दो चक्र में भारत सबसे बेहतर प्रदर्शन करने वाली टीम रही है, लेकिन इस सबके बीच कुछ डरावना ख्वाब भी है। पिछले दस साल में एक दो टूर्नामेंट को छोड़ दिया जाए तो भारत हर बार नॉकआउट में पहुंचा है, लेकिन एक बार फिर खिताब अपने नाम नहीं कर पाया। परंतु इस बार दो संयोग ऐसे बन रहे हैं जो कहीं ना कहीं ये तय कर रहे हैं कि भारत इस बार डब्ल्यूटीसी की ट्रॉफी लेकर ही वापस आएगा। इसमें कप्तान Rohit sharma का बड़ा योगदान होने वाला है। तो आइए जानते हैं कि क्या है पूरा मामला। पिछली बार टीम इंडिया ने डब्ल्यूटीसी का फाइनल खेला था। फाइनल में टीम को हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन इस बार एक बात खास है जो पिछली बार किसी टूर्नामेंट में नहीं रही। Rohit sharma पहली बार आईसीसी टूर्नामेंट के फाइनल में भारतीय टीम की कप्तानी कर रहे हैं। रोहित अभी तक एक बार भी कप्तान के रूप में किसी भी टूर्नामेंट का फाइनल मुकाबला नहीं हारे हैं। उनकी कप्तानी में मुंबई इंडियंस पांच बार फाइनल में पहुंची है। हर बार टीम ने खिताब जीता है। इस बार चैंपियंस लीग में भी मुंबई की कप्तानी करते हुए Rohit sharma जीत चुके हैं। तीन बार तो उन्होंने महेंद्र सिंह धोनी जैसे दिग्गज कप्तानी को हराया है। virat kohli की कप्तानी में भारतीय टीम एक भी फाइनल नहीं जीत पाई, लेकिन विराट के आराम लेने पर जब Rohit sharma को कप्तानी मिलती थी तो टीम इंडिया दो बार टूर्नामेंट को अपने नाम कर चुकी है। दो हज़ार अठारह में निदहास ट्रॉफी को भारत ने जीता था। एशिया कप दो हज़ार अठारह में भी Rohit sharma भारत के कप्तान थे। सबसे रोमांचक बात तो यह है कि दोनों मुकाबलों में आखिरी गेंद पर भारतीय टीम को जीत मिली थी। आईपीएल में भी दो बार आखिरी गेंद पर मुंबई विजेता बनी। यानी Rohit sharma के पक्ष में लक भी रहता है और संयोग भी। फाइनल में जल्दी कप्तान Rohit sharma को हार नहीं मिलती और आखिरी तक उनका लक जीत के साथ काम करता है। ऐसे में फैंस का मानना है कि ये संयोग एक बार फिर से काम करने वाला है। इस बार टीम इंडिया के हाथ बड़ी सफलता लगने वाली है।
इससे Rohit sharma की कप्तानी में टीम इंडिया वर्ल्ड चैंपियनशिप का खिताब जीतती है तो ये उनकी कप्तानी करियर की सबसे बड़ी ट्रॉफी होगी। इसके साथ ही भारतीय टीम का सूखा भी खत्म हो जाएगा। टीम इंडिया क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में आईसीसी की वर्ल्ड कप ट्रॉफी जीतने वाली पहली टीम बन जाएगी। ऐसा अब तक कोई देश नहीं कर सका है। हालांकि ऑस्ट्रेलिया के साथ भी कुछ ऐसे ही हालात हैं। दोनों टीमों में से जो भी जीतेगा वो तीनों फॉर्मेट की ट्रॉफी वाला पहला देश बनेगा।